नमस्कार दोस्तों MP टोडे में आपका स्वागत है मेरे साथ मैं गोलपाड़ा बाला जी अनमान मंदिर के चरण सेवक जगवीदास तॉमर जी है आज हम इनसे कुछ सवालों के जवाब लेंगे जो वह बताएंगे वो आप सुनिये क्या मोदी जी के नारे को पलीता लगा रह है जो राष्टवादी भी है संत भी है हिंदू भी है सनातनी भी है और भारत को विश्व गुरु बनाने के लिए जी तोड मेहनत कर रहे हैं और ऐसे व्यक्तिन है जो नारा दिया हुआ है सबका साथ सबका विकास और सबका विश्वास इस नारे को इस नारे को बागेश्व और धाम के जो पीठा द्युष्टवर है दीरेन सास्त्री वह पलीता लगाने में लगे हैं वह हिंदू सनातनी कह कर बढ़वारा सा कर रहे हैं जहां हमाए मोदी जी जिस मिसन को लेकर चल रहे हैं सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास बहीं दीरेन सास्त्री जी इस नारे को पलीता लगा रहे हैं वो इससे एकदम विप्रीत चल रहे हैं वो चादर और फादर की बात कर रहे हैं हमारा भारत का संब्धान हमारे भारत की परिस्तियां देश काल परिस्ति के अनुशार चलना चाहिए जैसे हमारे संत मोदी जी चल रह हैं राश्टरबाद का जंडा बिश्व भर में उंचा किये हुए हैं तो मेरा यही मानना है अच्छा उनके भक्तगन आपको उल्टा सीधा बोल रहे हैं क्या कहना चाहेंगे इस पर जब दीरेंद साश्त्री जी श्वयम कथा मंच पर बैठते हैं धार्मिक मंच पर बैठते ह हैं और लोगों को उल्टे सीधे सब्द बोलकर गालियां सी देते हैं कि ठटरी बान जाये नक्टा सब्द बोलते हैं इस तरह के अब सब्द बोलते हैं यहां तक कि एक बिदेसी महला को बिठा कर वो उससे ठटरी बरे कहलवाते हैं तो उनके सेवक और सिस्य क्या सीखेंग हिंदू होने का बिरोधी बता रहे हैं मतलब मेरे लिए ना जाने कितनी अनरगल बातें कर रहे हैं तो यह संभावित इसलिए हैं कि उनका गुरू ही ऐसा है जब उस बिदेशी मेला को पता लगेगा कि ठटरी वरे क्या होता है उसका अर्थ मालम पड़ेगा तब वो अपने बिदेश में जाकर क्या संदेश देगी कि भारत के धर्माचार क्या कहते हैं इस तरह के सब्द बुलते हैं भारत के धर्माचार और बुलवाते हैं बिदेशी मेरे लोगों से क्या नाम है तो उनके सिस्षों के बारे मुझे कुछ नहीं कहना जैसे गुरू बैसे है सिस्ष अच्छा दीरेन सास्त्री जी के जो सोशल मीडिया पर जो समर्द तक बढ़ रहे हैं इसके बारे में आपका क्या कहना है वो उत्सुख हैं जैसा कि मैंने पिछले एपिसोड में कहा था या पिछले इंटर्वू में कहा था कि अब राश्टी मीडिया उत्सुख है इनके बारे में जानने को आखिर ये हैं क्या और ये क्या कर सकते हैं और इनके जो पर्ची निकालने का कारणामा था जिसे अब क्या कहूं मैं कि हनुमान जी महराज का नाम लेते हैं हजारों लोगों की भीड में चार परची को निकालना क्या कहते हैं इसे सटे वाजी कहते हैं कि सटे की चार परची एक परची निकलती है न जादू के खेल से ऐस तरह क्या नाम परची निकालना है कि जब लाखों लोग बैठे हैं उनका क्या भला होगा इन चार परची से ऐसे तो हमारी स्वानी साह है स्वानी साह है इनके मन को पढ़के बता देंगी वह राश्टी इस्तर पर क्या नाम है और बिस्तर पर क्या नाम है जादूगर है और वो किसी के भी मन की बात पढ़ लेत अधिक से अधिक देख रहे हैं और सियर कर रहे हैं प्रीतम लोधी और स्याम मानव को जो जिस तरीके से धंकी मिली आपको अगर धंकी मिलती है तो आप क्या करेंगे देखो भाईया 18 दिसंबर को मैं गया था भागेश्वर और बहां से मैं अपने मन में जो रखे लाया वह कर नागपुर में जाकर जो भी इनके साथ हुआ मैं ना उसका पक्ष में हूँ ना बेपक्ष में हूँ मैं ना स्याम मोहन हूँ ना प्रीतम लोधी हूँ जैसे ये हनुमान जी महराज को मानते हैं मैं भी हनुमान जी महराज को मानता हूँ ये सोसल मीडिया के माध्यम से अप तुस्तान के किसी भी कौन में मुझे बुलाएंगे, मैं वहाँ निश्यत रूप्षा पहुंचूँँगा. You don't speak Hindi? No. Understand? No. Okay. No, you can do it without mickey, but you can tell me about it. Okay, let's just say one word, give it to them. Thahtari. You are speaking in Thahtari. Special words. Special words. Thahtari. Thahtari. It's special words. Special words. Special words. Indian. Special words. India. Thahtari. Thahtari. Thahtari ke bare. Thahtari ke bare. Hanuman Chali Saab, you haven't read it yet. You haven't read it yet. You haven't read it yet. Thahtari. Thank you. You haven't read it yet. Thank you. झाल झाल झाल